वेलकम क्रिप्टो यूजर्स एक नए सांदर वीडियो में आप लोगों का स्वागत थे फ्लोकी के ओपर यार काफी अपडेट्स आ रही थी और फ्लोकी के बारे में वीडियो भी काफी दिन पहले बनाया था जब मैंने कुछ अपडेट्स आपको दी थी फ्लोकी के बारे में जो लेटेश्ट अपडेट आई है ये फ्लोकी को बड़ी बड़त यहां पर देने की तैयारी कर रहा है और इसी का इंपेक्ट है कि मार्केट आगे बड़े उससे पहले ही इन्वेश्टर न्यूज को देखकर काफी एक्टिव हो चुके है लाश्ट 24 आर्स में 22 परशन तक फ्लोकी पंप हुआ है अगर अन्न मीम टोकन को देखे तो एसी बड़त किसी भी टोकन में इतनी बड़ी तो नहीं दिख रही है अब आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी खबर होगी जिस कारण से फ्लोकी में इतना जबरजस्त बूश्ट आया है आखिर क्या वज़ा है ठीक है तो आईए उसको समझते हैं इसके अलावा फ्लोकी को और रिलेटेड बहुत सारी हमारे पास न्यूज है जिनको आपको जान जरूरी है फ्लोकी के इन्वेश्टर है और अगर बनना चाहते है तो देखिए वर्तमान में 3-0 का लेवल है फ्लोकी का और 32-5 के लेवल पर चल रही है 37 वी सबसे मुलवान क्रिप्टो करंसी और 10 वे नंबर पर ट्रेडिंग वोल्यूम अगर इन आकडों को देखिए तो स सबसे मोश्ट इंपोटेंट आकड़ा हो जाता है ट्रेडिंग वोल्यूम का दसवे नंबर पर यानि कि आप ऐस समझे कि क्रप्टो मार्केट की टॉप 10 की एसी क्रप्टो करंसी है फ्लोकी जिसमें सबसे ज़्यादा बाइंग सेलिंग हो रही है यानि कि वोल्यूम यहाँ पर बढ़ रहा है आप समझ सकते हैं इसी से इसकी आगे की भविश्य की ग्रोथ कितनी पॉसिबिलीटी है अब मैं आपको उस न्यूज की तरफ लेके चलता हूँ उससे पहले चैनल पर पहली बार आये है तो सस्क्राइब कर सकते हैं और फ्लोकी के बारे में आपकी क्या ओ जाले है ठीक है open market से basically lapse एक project treasury जो open market से 12 million dollar के फ्लोकी खरीदेगी अब आप समझे ये न्यूज फरवरी के बात से आए है तब 10 million dollar के फ्लोकी purchase किये थे और अब फिर से 12 million dollar के फ्लोकी यानि कि आने वाले महिनों में नए उत्पादों को पेस करने की यहाँ पर flow की जो तयारी कर रहा है उसी का impact है कि इसके mainnet पर metaverse game भी सामिल हो रहा है और यह इस type की purchase बहुत ज़्यादा मात्रा में होगी भविश्य में और यह दो बड़ी update कहीं न कहीं flow की को एक next level की तरफ लेके जाएगा अगर और आगे समझे तो यहाँ पर बताये गया है एक flow की developers ने कहाए कि DW Labs ने की meme को इनके बढ़ते ecosystem तंत्र का समर्थन करने के लिए 12 million dollar मुल्य के flow की token खरीदे जाएंगे यह खरीद अगर आप देखें यह purchasing फरवरी में 10 million dollar मुल्य के flow की token खरीदेने की प्रतिबधिता के बात की गई है उस समय कीमत में 50% की वरद्धी होई थी तो आप समझ सकते हैं इसका सीधा मतलब क्या निकल रहा है जब इसी लेपस ने flow की token को पहले खरीदा था तब 50% तक flow की के price pump हुए थे अब यही wheels या wheels कहें बड़ा players कहें फिर से flow की में आई है तो फिर से वही अनुमान लगाया जा रहा है कि बड़ा pump आ सकता है जिसका असर आप देखो 21% तो पहले ही मिल गया है यानि कि purchase तो किया नहीं उससे पहले ही तो कितनी बड़ी news मार्केट में यहाँ पर दिखा रहा है flow की token न्यूज खतम नहीं हुई यह दूसरी बड़ी news की तरह move करते है वो निकल कर आई है flow की token की तरफ से जहां पर आप देखेंगे कि basically इस meme coin flow की ने हाल ही में BNB chain पर 4,17,400 holders को पार कर लिया है इतने लोगों तक अपनी reach बना ली है meme token ने BNB chain पर basically BNB chain क्या है आगे समझेए यह बजार का पूजी करण और धारकों की संख्या के हिसाब से उस blockchain पर सबसे बड़ा meme coin बन गया है यानि कि एक प्रकार की meme token सबसे बड़ा बन गया है और BNB blockchain chain है जहां पर इस meme token ने सबसे बड़ा meme token बन के उभरा है और flow की developers ने एक नया telegram अधारी trading bot लौज किया है जो धारकों को BNB chain network पर किसी भी token का वेपार करने के अनुमती देता है बदले में वो 1% charge लगाता है जिसका 50% वो flow की token खरीदने में खर्च करता है यानि कि सुरुवात में मैंने इसके बारे में आपको update भी बताई थी कुछ समय पहले सुरुवाती में beta friction चरण में launch किया गया trading bot जून 24 के मद्ध में जनता के लिए पूरी तरह से उपलबद होने की उम्मीद है ठीक है यानि कि इसमें आप ethereum और base blockchain पर विस्तार करने की योजना भी बन रही है अब आप इसको ऐसे समझिए कि एक प्रकार का ये chatbot है telegram अधारित जो कि flow की token खरीदने में काम आएगा अब आप सोचिए इसी का impact है कि BNB chain पर flow की के सबसे ज़्यादा token हो गये है यानि कि सबसे ज़्यादा holder हो गये है क्योंकि लोग वहाँ से shift होके इस ओर आए है और इसलिए flow की में जबर जब जब बूश्ट देखने को मिला है यहाँ पर एक और बड़ी ख़वर की तरब बढ़ते हैं और वो है flow की से related जिसमें flow की token को burning पर एक news आपने 2-3 महिने पहले देखी थी जिसमें community और खासकर flow की holders के एक सुझाओ मांगे गए थे कि क्या हम flow की को burn करें जिसमें कुछ 10 trillion के आसपास flow की token को burn करने का था और उसमें काफी सुझाओ लोगों की तरब से मिले हैं और finally हो सकता है कि भविश्च में flow की के वो token burn होने लग जाए अगर ऐसा होता है तो शीबा इनू की तरह ही flow की में भी burning बड़े पेमाने पर होगी और इसका advantage सायद सीबा को तो नहीं मिला बर्निंग का लेकिन flow की को मिल जाएगा इसके पीछे सबसे बड़ा reason है इसकी calculating supply flow की की calculating supply मातर 10 trillion 9 trillion या 10 trillion हम मान लेते हैं इतनी है जब की शीबा इनू के आप देखे 589 trillion है यानि कि इससे कई गुना ज्यादा 50 गुना ही होगा ना ज्यादा सायद यह 500 गुना पचास गुना सायद तो इतनी ज्यादा है अब आप समझ सकते हैं कि अगर flow की इस पेमाने बड़े पेमाने पर burning को execute करता है तो इसकी supply बहुत तेजी से घटेगी और जो supply की बाद जो demand create होगी उससे जो 0 है वो बहुत तेजी से घटेगी यहनी कि 1-2-3-0 धीरे-धीरे मिटा के और market एक तेजी से boost करेगा flow की का तो आप समझ सकते हैं कि किस type का impact यहाँ पराने वाले समय में flow की दिखा सकता है क्योंकि यह हाल यह में क्या हो रहा है कि सभी meme token में तगड़ा competition चल रहा है डोज शीबा कहता है मैं आगे निकलूँगा पेपे कहता है कि मैं तो सबसे आगे हूँ तो flow की उसको पीछे चोड़ने की कोशिस करता है बोंक भी धीरे-धीरे आगे बढ़ता जाता है शीबायनू छुपर उस्तम की तरह से आगे जाएगा तो आपस में बड़ा competition है अब क कह दो कि मैं सभी meme token का हूँ मैं भी सबका हूँ ठीक है नितिस कुमार बन जाओ आप तो नितिस बाबू क्योंकि वही हो रहा है नितिस सबके है और सभी उनकी पूछ परक कर रहा है और फाइदा सभी से ले रहे है और सभी उनका फाइदा कर भी रहे है अभी मोधी सरकार मे उनका बहुत पूछ परक होगी अगर वो इंडिया गडबंदन में चले जा तो वहाँ बहुत पूछ परक होगी तो आपको भी नितिस बाबू की तरह ही रहना है और सबके बनके रहना है डोच कोईन भी आपके पास हो और बिटकोईन की थोड़ी से न्यूट जाते जाते देख लो सित्तर हजार इकोत्तर हजार के लेवल पर बीटीसी आ गया है हलाकि यहाँ से गिराव की फिर से स्थिती बन चुकी है क्योंकि अगर मार्केट दस घंटे से जादा यहाँ पर इस लेवल पर घूमा तो मतलब मार्केट क्रेस होगा मार्केट गिरेगा लेकिन अगर इसको लेवल को तोड़ के उपर निकल गया तो लगभग एक महिने की सबसे उची उडान इसकी रहेगी और यहाँ से एक तरीके से हेवी बुलरन की सिरुवात हम कह सकते है हलाकि अभी मार्केट रुका है इस लेवल पर उस दिन भी एक दिन तक रहा था तो हेवी बुलरन की सिरुवात हम कह सकते हो और फ्लोकी में इस टाइप की न्यूज कहिना कहीं जबर जस्त बूश्ट देगे फ्लोकी होल्डर्स को तो आई होप ये वीडियो काफी हल्फुल रहा होगा चैनल सस्क्राइब कर लेजे वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सस्क्राइब, नमस्कार